Hello students, welcome you all to BYJU'S Exam Prep. तो आज आप लोगों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है मेरे पास। आप लोगों की जो GATE की एग्जाम की कट ऑफ है उसका analysis मैं आप लोगों को दूंगी इस सेशन में, एंड आपकी जो आंसर कीज हैं that are available on application portal, that is today twenty first of February. तो आज आप लोगों की जो आंसर कीज है वो आउट हो जाएंगी। Response sheet already fifteenth of February को आउट हो गई थी। तो आज आप अपने रिस्पॉन्सेज से आंसर्स को मिलाकर अपना ओवरऑल स्कोर देख सकते हैं कि आपका स्कोर क्या बन रहा है। ओवरऑल जो आपके आंसर की आई आप उसे चैलेंज भी कर सकते हो अगर आपको लग रहा है कि ये क्वेश्चन गलत दिया गया है आंसर की में। तो वंस इट इज आउट तो जो चैलेंजेबल क्वेश्चंस होंगे that also I be telling you. तो ये आपकी GATE 2023 की एग्जामिनेशन जो अभी रिसेंटली हुआ था fourth, fifth, eleventh, twelfth February 2023 इन डेट्स में एग्जाम रहा था सैटरडे एंड संडे को। तो इसकी जो response sheet थी that was out, answer key आज आ जाएगी, तो आप लोग उसे याद से डाउनलोड कर लेना एंड अपने स्कोर्स को यहाँ पर मिला लेना। अब हम बात करते हैं कि expected cut off क्या रह सकती है, कि अगर मैं फर्स्ट फेज प्रेडिक्शन आप लोगों को यहाँ पर बताऊं कि क्या हो सकता है। तो अगर मैं पिछले ईयर का देखूं that is 2022 का कट ऑफ analysis, तो 2022 में जनरल की जो chemistry की कट ऑफ थी that was 27.5, OBC के लिए 24.7 थी and SC and ST PW category के लिए 18.3 थी। अगर हम लास्ट ईयर के कंपैरेटिवली एग्जाम को देखें तो 2022 का एग्जाम एक एमएससी का जो एक स्टैंडर्ड एग्जाम है, मैं कहूंगी उसका लेवल उतना था। इस बार वाला एग्जाम उसके कंपैरिजन थोड़ा सा I can say it was a bit easier, but again क्योंकि GATE में जो क्वेश्चंस होते हैं वो सारे मिक्स्ड होते हैं। जनरली जो आप लोगों का जो इस बार ट्रेंड देखा गया, जो आप लोगों के स्कोर्स अभी तक मुझे पता लग रहे हैं, जो आप लोग अभी तक बता रहे हैं, जो फीडबैक आप लोगों से मिला है कि उसमें ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक में जनरली इनऑर्गेनिक और फिजिकल में जिन लोगों का फिजिकल अच्छा था जनरली आप लोग क्वेश्चंस कर पाए हो, बट एनएटी को थोड़ा सा सॉल्व करने में लेंदी लगा, टाइम लगा आप लोगों को वहां पर। ऑर्गेनिक में स्टीरियो बेस्ड क्वेश्चंस थे तो अगेन वहां पर थोड़ा सा प्रॉब्लम आया। एंड जो एमएसक्यूज थे इस बार उसमें जो सारी स्टेटमेंट थी काफी सोचना पड़ रहा था, तो उसमें थोड़ा सा टाइम लगा। तो ओवरऑल GATE जो हमेशा एग्जाम बनाता है वो कभी भी पूरा एग्जाम को इजी नहीं देता, वही मिक्स पैटर्न रहता है कि कुछ क्वेश्चंस वहां पर ईजियर होते हैं, कुछ टफ होते हैं, कुछ ट्रिकी होते हैं। तो उसी तरीके का आपका पेपर था पूरा। अगेन अगर मैं इसकी कट ऑफ की बात करूं तो जनरल के लिए 26 टू 29 के बीच में कहीं लाई करेगी। एग्जाम का लेवल कहने में तो ईजियर था as compare to last year कि पिछले साल के कंपैरिजन देखा जाए, बट क्योंकि एग्जाम का जो लेवल था उसमें जो सॉल्व में जो प्रॉब्लम हुई वो भी काफी सारे बच्चों के आंसर्स गलत हो गए हैं।
तो ओवरऑल जो देखने में लग रहा है कि ओवरऑल एग्जाम जो आपका tough to I can say moderate to tough की रेंज में ही कहा जाएगा इस एग्जाम को, क्योंकि जो मिस्टेक्स हैं, छोटे-छोटे जो ट्रिकी क्वेश्चंस हैं, उस वजह से काफी गलतियां भी हुई और हर साल कुछ ईजियर क्वेश्चंस भी होते हैं। जैसे कि इस बार भी मैं बात करूं, कुछ क्वेश्चंस बहुत ईजियर थे, जैसे कि आपका पॉइंट ग्रुप वाला क्वेश्चन था, देन आपका सी एफ एस सी वाला क्वेश्चन था, काफी इलेक्ट्रो वाला जो एन ए टी का क्वेश्चन आया था वो प्रीवियस ईयर में भी आया हुआ था। एंड देन अगर यहाँ पर बात की जाए आपका ऑक्सी हीमोग्लोबिन, मायोग्लोबिन वाला क्वेश्चन, तो कुछ क्वेश्चंस तो थे जो काफी इजी थे, अगर आप लोगों ने डायरेक्ट पढ़ा आप कर सकते हो, तो कुछ ना कुछ क्वेश्चंस तो हर साल ऐसे रहते हैं। बट अगर ओवरऑल देखा जाए तो इसे एकदम ईजी लेवल का एग्जाम तो नहीं कह सकते, मॉडरेट टू टफ लेवल का ये एग्जाम था। रेस्ट आज आंसर की आ जाए, आप लोग मुझे अपने कट ऑफ जो आपके आप लोगों के स्कोर जो बन रहे हैं आप लोगों को बताइएगा in the comment section of this video, उसके बेसिस पर एक कट ऑफ एनालिसिस और जनरेट कर देंगे। बट अभी तक जो आप लोगों के रिस्पॉन्स आए हैं उसके बेसिस पर 26 टू 29 आई फील कि ये आपकी कट ऑफ जानी चाहिए for general category. So thank you all, take care, have a very good day.